आपने मांग संक्य 27 पेजल पर मुझे बोलने का मोका दे हैं मैं आपका आपार विक्ट करता हूँ दन्यवाद देता हूँ आदने सिभापती मोदे जब यह चर्चा चलती है कि अगला विश्वियूद पानी को लेकर होगा तो हम सब कि चिंता सवाविक है आज इस तरह के हालात देश परदेश में बने हुए हैं श्तही जल की निरंतर कमी होती जा रही है पानी की मांग निरंतर बढ़ती जा रही है मांसून बेरुकी पर है जल्चोत बदाली पर है साथी जल्चतर निरंतर गिरता जा रहा है तो मैं आपके माद्यम से यह कहना जाऊना कि अब वैसमय आ गया है कि बुजल को राश्टे संपदा कोशित किया जाए वैसमय आ गया है जब पानी चाहे सिचाई का हो या पीने का हो उसके लिए दीर गाली योजना बनाई जाए अगर बात करें राजस्तान की तो राश्तान के 33 जिलों में से 26 जिले डार्क जोन में आते हैं और उन 26 में से 12 जिले क्रिटिकल जोन में आते हैं अगर मैं बात करूँ मेरे विदान सबस्चेतर मुंडावर की तो वहाँ पर लगातार दो साल से पानी की समस्याओं के लिए मैं निरंतर आधरने मुख्य मंत्री जी से और सरकार के अधिकारी से मिलता है हूँ सरकार के बड़े से बड़े अधिकारी से लेकर और चोटे अधिकारी आज यहां अधिकारी दीरगाव में उपस्तित हैं माननी मंत्री जी यहां पर बैट हूँ है अगर मैं बात करूँ मेरे विदान सबस्चेतर मुंडावर के कुछ गाउं की तो मुडावर कस्बे के साथ साथ ततारपूर, बडली, इक्रोटिया, नारेडी, सोरका, खुर्द, मातोर, बिटोली, बड़ी, जिंदोली, कादर नंगला, कुसालबास, कुरूंद, अजीशपूर, बेहरोज, नांगल सिंगलका, खानपूर, मिवान, खरेटा, सुएटा, सोरकाकला, चकोलिया, रैनगर, सबलगर, रैपूर, रानो, टेड का, शोपूर, प्रेल, यह ऐसे गाओं है, जहां पे पीने के श्रोत, लगातार कम होते जा रहे हैं, नलकुप सूकते जा रहे हैं, सिंगल फेस, त्री फेस, बोरिंग सूकते जा रहे हैं, और इन गाओं के के अंदर इतना पानी है, कि आने वाले कुछ सालों तक, 10-15 सालों तक, इन तभी गाओं को, 20-25 गाओं को, उससे योजना बना कर, जेजे-एम के तहत, उसमें योजना बना कर, इन 20-25 गाओं कर, वहाँ पर पीने के पानी की विश्ता की जा सकती है, अज तो सरकार से निवेदन करना चाओंगा, कि यह ऐसे गाओं में, जहाँ पे पीने के पानी की इतनी जाधा खिल्लत है, आज तो सरकार की वज़े से किसान के नाम पर लोग हाईवे पर बैठे वे हैं पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कुछ दिन बाद ही गर्मी का माहोल जीजी तरीके से बढ़ रहा है मेरे विदानसावाद शेत्र के लोग रोडो पर आएंगे और रोड ब्लोक करेंगे मेरे विदानसावाद शेत्र मुंडावर के अंदर शाजापूर और नीमराणा दो ऐसे बड़े कस्बे हैं जिसके अंदर ओदोगी शेत्र हैं और आने वाले समय में ओदोदिक गतिविदिया और जादा बढ़ने वाली है तो मैं आपके माद्यम से सरकार से निवेदन करना चाहूँगा कि इन दोनों कस्बों को भी शिक्र जल जीवन मिशन के तहट जोड़कर इन दोनों कस्बों के भी योजना बनाकर और जल जीवन मिशन में लावावनित किया जाए आदने सभापती मोद है कुछ दिन पूर भी मैंने स्थकन प्रस्ताओ के माद्यम से सरकार से निवेदन करा था कि पंचायतों के जो पंचायत के दीन आने वाली बोरिंग के कनेक्शन से वो काड़ दिये गए हैं अब जब पानी की उपलबता ही बहुत कम है और पंचायतों के बोरिंग के कनेक्शन काड़ दिये गए हैं तो वहाँ पर पानी के लिए आहाकार मचा हुआ है मैं आपके माद्यम से जल्दाय मंत्री यहाँ पर बैठे हुए और उनसे एक और निवेदन और एक और आगरेस देना चाओंगा मेरा सुजाव देना चाओंगा कि समय समय पर इन दोनों विबाग की जल्दाय विबाग की और उर्जा विबाग की महीने के अंदर कम से कम एक जिला लेवल पर मटिंग करी जाए जिससे कि इन दोनों विबाका सामाचे से बनाए और आने वाले समय के अंदर जनता को लाब मिल सके आदने सभापती मोद है अभी थोड़ी देर पहले सूरजगर से आने वाले माने ने सदस्य ने भी चिंता जाहिर की थी कंटिजेंसी प्लैन बनाया जाता है गर्मी के अंदर टैंकरों के माध्यम से सप्लाई की जाती है पर जहां पर 20 टैंकर की सप्लाई की मांग होती है वहां पर 5-10 टैंकर सप्लाई की जाता है माने सभापती मोध हैं आपसे एक और निवेदन करना चाहूंगा एक और सुजाव सरकार को देना चाहूंगा सरकार गहाओं के अंदर स्रीवर लाइन सेंक्षन करती है जो पानी होता है वेर्थ नालों के अंदर बैकर कहीं और नावलों के अंदर बैकर निकल जाता है तो मैं आपके मातियों सरकार को सुझाव देना चाहूंगा कि वाटर हार्वेस्टिंग का प्लाइन मनाया जाए गाहों के अंदर भी कुई आखोई दी जाए जिससे की वाटर हार्वेस्टिंग होगी तो ग्राउंड लावल उपर जिन सॉलर इनुषंचा ची गई आज तक मेश विदांसवा शेत्र है दस से कि सोलर प tiempo में 2 साल विदांसवा शेत्र है आपको बताना चाहूंगा एंग गाउवों मेरे व्यक्ति करी मेरे कहने से एक वेक्ती ने अपनी जमीन दान करी दस भैए दस के अपनी जमीन दान करी उसके गाओं के लोंग में उतर कर आ tom29 जुन भीन हम आ scarsita यह मैं आपके मातियम से निवेधन करना चाओँगा कि हुर thànhि है जिसके अंदर वहापर दस बाइदस की एक व्यक्ति की द्वारा जमीन दान करी गई है तो मैं आपके माद्यम से सरकार के मंत्री असीय साब यहाँ पर बैटे हैं और एक्षियन साब को निदेशित करें कि उस व्यक्ति की जमीन गंदर वहापर सोलर बनाई थी मैं जानना चाहूंगा मानने मंत्री जी से 2 साल के अंदर इस योजना पर किता काम हुआ है और हाली में की गई बजट योजना के इंतरगत मानने मुख्य मंत्री जी ने इसरतर बांद से हमारे छेतर के अंदर उम्रेन, रेंट, वांसूर, ठानगाजी, राजगर, क चाहूंगा मेरी एक ही प्रार्ता है चाहे पांत साल का जो बज़ट एक में लेट की तोर पर मुझे मिलता है सरकार पूरा ले ले मेरे विधांचवा छेतर के लिए लोगों को सिर्फ पेजल की आपूर्ती कर दे मैं एक भी रुपैन से मांगना नहीं चाहूंगा आपने का मुखा थे आपका बहुत बहुत दन्यवाद